पाकी यहां से physics की असली जर्णिय स्टार्ट होती है बहुत सारे बच्चे ऐसे कहेंगे कि सर हमारा backlog है अगर unit and dimension का या basic math का या vector का तो हम आगे पर है या आज ही हमने admission लिया तो हम क्या करें तो ध्यान से सुनना बहुत simple सी बात बता रहा हूं ध्यान से सुनना देख भई अग अगरी में physics तो यहीं से सुरू होता है kinematics है kinematics में especially आज हम motion in a straight line 1D motion शुरू करेंगे तो अगर आप admission आज ले रहे हो अभी ले रहे हो तो भी आप यहां से start कर सकते हो कोई problem नहीं है पढ़ना समझना सीखना अगर आपको live class लेना है तो अगर आपको live class लेना है तो आप यह से start कर सकते हैं otherwise अगर आप recorded में सही चल रहा है समझ रहे हैं सवाल लगा पा रहा है सब ठीक चल रहा है तो recorded चलते रहे है कि जो भी है recorded चलते रहे है recorded चलते रहने में कोई problem नहीं है अगर आप live class लेना चाहते है तो आप यहां से शुरू कर सकते हैं recorded आपका चल रहे है तो आप यहां से करते रह सकते हैं बात यहां है कि एक चिप्टर या दो चिप्टर का backlog है बहुत असान सी बात है अगर backlog है मैं बात अभी सिर्फ physics की कर र लोग है तो पेटा extra मेहनत करना परेगा extra effort लगाना परेगा आप हर रोज एक lecture यह alternate day एक lecture करो extra कि alternate day कि alternate day अगर आप का मानलो मैं maximum maximum सकता हूं दो चेप्टर या तो तुम्हारा तीन ही चेप्टर का backlog है तो तीन चेप्टर 22 लेक्चर यह 25-25 लेक्चर को कवर करने में तुमको बावन दिन लगेंगे मतलब लगबग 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 डेशे दो महिना लगेगा कोई दिक्कत नहीं है एक मन्त में तुम अल्टर टू मन्त लगेंगे तुम्हें लेकिन तुम सुब गाम कर रहों तुम संडे सटफ या तीन लेक्चर देख इसमें छोटे छोटे ट्योनिमेटरी चोटे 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 ग्राफ का यूज होगा वेक्टर्ट का ही चल रहा है तो यहां से चलते रहो